Hello friends, welcome to my channel TechnicalAswini. आज फ्रेंड हम PANASONIC का 32 इंच का H D smart TV unboxing करेंगे, जो आपका इसी साल का नया एंड लेटेस्ट मॉडल है। और फ्रेंड आपका स्मार्ट टीवी है, जिसके अंदर आपका डायरेक्ट Screen Mirroring का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आपका डायरेक्ट मोबाइल से भी Screen Mirroring कर सकते हैं। और इसकी जो एम आर पी है तेईस हज़ार नौ सौ नब्बे, आगे चलकर डिस्कशन करेंगे, आप परचेस करेंगे तो आपको कितना प्राइस पड़ेगा। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और इसी नए नए वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। चलिए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड फाइनली हमारा टीवी अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसी के अंदर क्या क्या एसेसरीज मिल जाता है सबसे पहले देख लेते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले इसी के अंदर आपका रिमोट मिल जाता है, जो आपका बहुत सारा ऑपरेटिंग सिस्टम इसी रिमोट के अंदर मिल जाता है, जो आपका आगे चल कर डिस्कशन करेंगे कैसे यूज करेंगे। इसी के बाद इसी के अंदर आपका ए वी पिन मिल जाता है, जो आपका थ्री पिन वाला जैक है, जो आपका डायरेक्ट ए वी पिन इसी के अंदर नहीं मिलता। इसी पिन के थ्रू से आपका ए वी कॉर्ड टीवी में इनपुट कर पाएंगे। उसी के बाद इसी के अंदर आपका दो ठो बैटरी मिल जाता है, जो आपका रिमोट में डालकर यूज कर सकते हैं, तो आपका अलग से बाहर से परचेस करना नहीं पड़ेगा, इसी पैकेट के अंदर ही मिल जाता है। इसी के बाद इसी के अंदर आपका चार ठो स्क्रू मिल जाता है, जो आपका टेबल माउंटिंग स्क्रू है, जो आपका टेबल माउंटिंग करने के टाइम आपको काम आएगा। उसी के बाद इसी के अंदर आपका मैनुअल कार्ड मिल जाता है, जो आपका वारंटी कार्ड भी है, और आपका रिमोट और टीवी का दोनों का मैनुअल ऑपरेटिंग सिस्टम इसी के अंदर मेंशन किया हुआ है, तो आपको बाद में चाहें तो देख सकते हैं। इसी के बाद इसी के अंदर आपका वॉल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका इजीली वॉल माउंटिंग कर सकते हैं, तो आपका अलग से बाहर से परचेस करना नहीं पड़ेगा, इसी पैकेट के अंदर ही आपको मिल जाता है। और उसी के बाद इसी के अंदर आपका दो ठो टेबल माउंटिंग स्टैंड मिल जाता है, जो आपका प्लास्टिक वाला स्टैंड है, जो आपका इजीली टेबल माउंटिंग कर सकते हैं। और फ्रेंड ये आपका स्टैंड परचेस करना नहीं पड़ेगा, ये भी आपका इसी पैकेट के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड इतना ही एसेसरीज इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी का जो मॉडल नंबर है thirty two L S double five zero D X, जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी टू का लेटेस्ट मॉडल है। टोटल आपका फिफ्टी वाट का इलेक्ट्रिक कंजप्शन करता है। उसी के साथ आपका डॉल्बी ऑडियो सपोर्टेड है, जो आपका टेन टेन वाट का ट्वेंटी वाट का पावरफुल साउंड सिस्टम इसी के अंदर लगा हुआ है, जो आपका डॉल्बी ऑडियो साउंड आपको प्रोवाइड करेगा। इसी के बीच में आपका पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, जो आपका रिमोट कुछ प्रॉब्लम आ गया तो आपका टीवी में भी डायरेक्ट पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। और इसी के अंदर आपका अडाप्टर नहीं मिलता, जो आपका डायरेक्ट कॉर्ड इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका टू पिन वाला कॉर्ड है, जो आपका इजीली कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो फिर चलिए देखते हैं इसी के अंदर क्या क्या इनपुट करने के लिए इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका इनपुट कर सकते हैं। सबसे पहले इसी के अंदर आपका दो ठो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, जो आपका पेन ड्राइव लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और उसी के साइड में आपका लैन पोर्ट मिल जाता है, जो आपका इंटरनेट कॉर्ड है, जो आपका डायरेक्ट इंटरनेट कनेक्शन लगा सकते हैं। और उसी के साइड में आपका एंटीना कॉर्ड मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के साइड में आपका एस पी डी I F का कॉर्ड मिल जाता है, जो भी आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता।
और उसी के साइड में आपका दो ठो एच डी I मिल जाता है, जो आपका ए आर सी का इनपुट है, और नॉर्मल एच डी I एक ठो मिल जाता है। और उसी के साइड में आपका ए वी पिन का जैक है, जो आपका थ्री पिन वाला कॉर्ड है, वो इसी के थ्रू से आपका इनपुट होगा। और उसी के साइड में आपका हेडफोन जैक मिल जाता है, जो आपका three point five M M वाला जैक है, जो आपका होम थिएटर और हेडफोन दोनों ही इसी के अंदर इनपुट कर सकते हैं। तो फ्रेंड इतना ही एसेसरीज, इतना ही इनपुट इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए टीवी को टेबल माउंटिंग कर देते हैं, उसी के बाद इसी का फीचर्स का ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड फाइनली हमारा टीवी टेबल माउंटिंग हो चुका है। इसी का रिमोट का ऑपरेटिंग सिस्टम देख लेते हैं कैसे यूज करेंगे और क्या क्या ऑपरेटिंग सिस्टम इसी के अंदर मिल जाता है। तो आपका बहुत ही मोटा रिमोट इसी के अंदर मिल जाता है। सबसे पहले इसी के अंदर आपका पावर ऑन का बटन मिल जाता है, जिसी के थ्रू से आपका पावर ऑन कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका गाइड का बटन मिल जाता है, जो आपका गाइड कुछ देखना चाहते हैं तो इसी बटन के थ्रू से ओपन कर पाएंगे। और उसी के साइड में आपका टीवी ए बी का डायरेक्ट बटन मिल जाता है, जो आपका एक ही बटन से टीवी और ए बी कन्वर्ट कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका मेनू का बटन मिल जाता है, जो आपका picture mode, sound mode setting करने के टाइम आपका काम आएगा। और उसी के साइड में आपका टेस्ट का बटन मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और उसी के साइड में एस टी एल का बटन मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और उसी के साइड में आपका स्क्रीन का डिस्प्ले रेजोल्यूशन चेंज करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका इन्फॉर्मेशन का बटन मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और उसी के साइड में आपका एग्जिट का बटन मिल जाता है, जो आपका एप्लीकेशन खोल रहे हैं तो इसी बटन के थ्रू से एग्जिट कर सकते हैं। और उसी के नीचे आपका एप्लीकेशन का बटन मिल जाता है, जो आपका इसी बटन के थ्रू से आपका सारे एप्लीकेशन ओपन कर पाएंगे। और इसी के अंदर आपका नेटफ्लिक्स का डायरेक्ट हॉटकी मिल जाता है और कुछ हॉटकी इसी के अंदर नहीं मिलता। और उसी के साइड में आपका होम का बटन मिल जाता है, जो आपका सारे होम एप्लीकेशन इसी बटन से ओपन कर पाएंगे। और इसी के नीचे आपका एरो कीबोर्ड मिल जाता है, जो आपका इंटरनेट यूजिंग के टाइम काम आएगा। और इसी के नीचे आपका ऑप्शन का बटन मिल जाता है, जो आपका ऑप्शन के थ्रू से आपका direct picture mode, sound mode setting कर सकते हैं। और उसी के साइड में आपका रिटर्न का बटन मिल जाता है, जब आप कुछ एप्लीकेशन खोल रहे हैं, कुछ यूज कर रहे हैं तो इसी बटन के थ्रू से रिटर्न कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका रेड ग्रीन येलो का बटन मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के नीचे आपका volume up down, channel up down का बटन मिल जाता है। और इसी के बीच में आपका म्यूट का बटन मिल जाता है, जो आपका साउंड म्यूट इसी के अंदर कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपका नंबर कीपैड मिल जाता है, जो आपका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। और इसी के नीचे आपका लास्ट व्यू का ऑप्शन मिल जाता है। और इसी के नीचे आपका पेन ड्राइव का सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जो आपका प्ले पॉज फॉरवर्ड रिकॉर्डिंग सारे ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड इतना ही इनपुट इसी रिमोट के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए टीवी ऑन करते हैं और टीवी के अंदर क्या क्या फैसिलिटी है और क्या क्या फीचर्स मिल जाता है उसी के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। और फ्रेंड ये आपका एंड्रॉइड टीवी नहीं है, ये आपका स्मार्ट टीवी है, इसीलिए इसी के अंदर आपका रैम मेमोरी कुछ नहीं है। जो आपका सिर्फ क्लाउड बेस्ड स्टोरेज है, जो आपका क्लाउड बेस के थ्रू से जो भी एप्लीकेशन इसी के अंदर मिल जाता है उसी एप्लीकेशन को सिर्फ यूज कर सकते हैं। कुछ आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन इसी के अंदर नहीं मिलता। तो फ्रेंड टीवी मेरा सेटिंग हो चुका है। ये इसी का होम पेज है। इसी के अंदर आपका होम पेज में आपका बहुत सारा एप्लीकेशन मिल जाता है। और इसी के अंदर आपका डायरेक्ट सोर्स का इनपुट मिल जाता है, जो आपका H D M I A B direct एक ही बटन से ओपन कर पाएंगे। और इसी सोर्स के इनपुट के थ्रू से भी आपका यू एस बी ओपन कर सकते हैं, जो आपका डायरेक्ट यू एस बी का ऑप्शन मिल जाता है। और इसी के अंदर आपका डी एल एन ए का भी डायरेक्ट सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका मोबाइल से कास्टिंग कर सकते हैं।
लेकिन आपका यूट्यूब और D L N A use करने के लिए आपका इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। टीवी में इंटरनेट कनेक्शन देंगे उसी के बाद ही आपका सारे यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका डायरेक्ट इंटरनेट कनेक्शन भी कर सकते हैं, जो आपका वाईफाई के थ्रू से कनेक्शन कर सकते हैं, नहीं तो आपका डोंगल लगा सकते हैं, नहीं तो आपका डायरेक्ट लैन पोर्ट भी इसी के अंदर प्रोवाइड किया हुआ है, जो आपका डायरेक्ट लैन पोर्ट भी इसी के अंदर यूज कर सकते हैं। और इसी के होम पेज में आपका बहुत सारा एप्लीकेशन मिल जाता है, लेकिन जो आपका एप्लीकेशन नहीं मिलता वो आपका डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसी के अंदर आपका इनबिल्ट स्टोरेज नहीं मिलता। लेकिन फ्रेंड इसी के अंदर आपका डायरेक्ट Screen Mirroring का सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका डायरेक्ट Screen Mirroring कर सकते हैं। जो आपका एंड्रॉइड टीवी में कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करके आपका Screen Mirroring करना पड़ता था, इसी के अंदर आपका डायरेक्ट Screen Mirroring का सपोर्ट मिल जाता है, जो आपका मोबाइल से सारे कंटेंट इसी के अंदर डायरेक्ट वायरलेसली शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए इसी का इंटरनेट कनेक्शन कर देते हैं। उसी के बाद इसी के अंदर आपका यूट्यूब प्ले करके इसी का डेमो कंटेंट प्ले करेंगे, कितना बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर मिल जाता है वो भी देख लेंगे। और इसी के अंदर जो आपका सेटिंग का बटन मिल जाता है उसी को प्रेस करने से आपका picture mode, sound mode, network सारे आपका इसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका डायरेक्ट अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। और इसी के अंदर आपका यूनिवर्सल एक्सेस का भी ऑप्शन मिल जाता है और आपका पेन ड्राइव का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका माउस और कीबोर्ड भी इसी के अंदर यूज कर सकते हैं वायरलेसली। जो आपका माउस और कीबोर्ड का ज़्यादातर सपोर्ट नहीं मिलता, इसी के अंदर डायरेक्ट सपोर्ट मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए इसी के अंदर पहले इंटरनेट कनेक्शन कर देते हैं, इसी के बाद इसी के अंदर डेमो कंटेंट प्ले करके इसी का पिक्चर क्लैरिटी कंपेरिजन करेंगे। तो फ्रेंड मेरा इंटरनेट कनेक्शन हो चुका है और इसी के अंदर आपका डायरेक्ट सॉफ्टवेयर अपडेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। जब आपका कुछ नया अपडेट आया तो इसी के अंदर आपका अपडेट कर सकते हैं, जो आपका क्लाउड बेस्ड अपडेट मिलेगा। और इसी के अंदर आपका पिक्चर मोड, साउंड मोड आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, जो आपका दोनों का ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। तो आपका पिक्चर मोड अपने हिसाब से लो डाउन कर सकते हैं और आपका साउंड मोड भी इसी के अंदर आपका लो डाउन कर सकते हैं। लेकिन इसी के अंदर आपका ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं मिलता, जो आपका ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं कर सकते, जो आपका वायरलेसली कनेक्शन इसी के अंदर नहीं मिलता, आपका वायर वाला कनेक्शन करना पड़ेगा। तो फ्रेंड चलिए इसी के अंदर कुछ डेमो कंटेंट प्ले करते हैं, यूट्यूब ओपन करके उसी के बाद इसी का पिक्चर क्लैरिटी कंपैरिजन करेंगे। और इसी के अंदर आपका टाइपिंग करना भी बहुत ईजी है, जो आपका ईजिली टाइपिंग इसी के अंदर कर सकते हैं। और आपका वायरलेस कीबोर्ड माउस लगाना चाहते हैं तो आपका डायरेक्ट ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड मैं कुछ डेमो कंटेंट चला रहा हूँ और इसी के अंदर जो आपका रेजुलेशन है आपका मैक्सिमम 1080 पिक्सल तक इसी के अंदर देख सकते हैं। तो आपका मैक्सिमम रेजुलेशन इसी के अंदर आपका फुल एच डी सपोर्ट करता है। तो फ्रेंड मैं कुछ डेमो कंटेंट चला रहा हूँ, आप इसी का पिक्चर क्लैरिटी देख सकते हैं, जो आपका बहुत ही बेटर पिक्चर क्लैरिटी इसी के अंदर मिल जाता है। जो आपका इसी के अंदर आपका एच डी आर मिल जाता है, उसी के साथ आपका विविड प्रो का प्रोसेसर लगा हुआ है। और इसी के अंदर जो आपका साउंड सिस्टम है ट्वेंटी वाट का पावरफुल साउंड सिस्टम इसी के अंदर मिल जाता है। जो आपका अलग से होम थिएटर लगाने की जरूरत नहीं है। जो आपका ज़्यादा टीवी यूज नहीं करते हैं, जो आपका इंटरनेट यूजिंग ज़्यादा नहीं है, तो आपका ये टीवी परचेस कर सकते हैं, जो आपका बजट भी आ जाता है। तो फ्रेंड ये टीवी आप परचेस करना चाहते हैं तो इसी का एम आर पी है तेईस हज़ार नौ सौ नब्बे। तो आप बाहर से परचेस करेंगे तो आपका सत्रह हज़ार पाँच सौ से अठारह हज़ार पाँच सौ के अंदर मिल जाएगा, जो आपका Panasonic का 32 इंच का स्मार्ट टीवी है। तो फ्रेंड इतना था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। Thank you.